हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं dexona injection के बारे में। जानेंगे इसके इस dexona injection के बारे में और जानेंगे इसके यूज, हम dexona injection का यूज़ कहाँ कहाँ पर कर सकते हैं, कौन कौन सी बीमारियों में हम dexona injection का यूज कर सकते हैं और इसके क्या हमारे बॉडी में साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं dexona injection के, और इसके यूजेस जानेंगे, साइड इफ़ेक्ट जानेंगे, कॉन्ट्रा इंडिकेशन जानेंगे, किन बीमारियों में हम dexona injection का यूज नहीं कर सकते हैं, और जानेंगे इसके डोजेस के बारे में, कितना कितना डोज हम किन कंडीशन में dexona injection injection का dexona injection का दे सकते हैं, और जानेंगे इसके ब्रांड नेम, कौन कौन से ब्रांड नेम से ये dexona injection आता है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, बहुत सी जानकारी आपको इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये दोस्तों कॉर्टिकोस्टेरॉइड मेडिसिन होती है, इसका बहुत सी बीमारियों में हम यूज करते हैं, जैसे कि सूजन। तो dexona injection एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड मेडिसिन है जिसका उपयोग हम सूजन से जुड़ी सभी विभिन्न बीमारियों में इसका इलाज के लिए dexona injection का हम यूज करते हैं। आगे हम बात करते हैं दोस्तों, Dexona is class of medication called steroids, यानी कि Dexona स्टेरॉयड नामक दवा का वर्ग का एक दोस्तों दवा है। तो ये स्टेरॉयड दोस्तों, स्टेरॉयड जैसे होते हैं dexamethasone, बीटामेथासोन, और ये सभी दोस्तों स्टेरॉयड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो हम इन्हें जानते हैं स्टेरॉयड से सभी मेडिसिन होते हैं। इनका यूज़ दोस्तों बहुत सी बीमारियों में हम यूज करते हैं। अगला क्या है, मेडिसिन इंक्लूड dexamethasone. इसमें Dexona में dexamethasone मेडिसिन इंक्लूड होती है दोस्तों। तो इस इंजेक्शन का उपयोग दोस्तों ऑटोइम्यून सिस्टम में सूजन का इलाज करने के लिए किया जाता है। आगे हम बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप देखिएगा, ये आपको दिखाई देगा dexamethasone सोडियम फास्फेट इंजेक्शन। ये दोस्तों टू एम एल में आता है, ये दोस्तों आता है आपका ट्वेंटी एम एल में, ये टेन एम एल में आता है। तो ये दोस्तों वेरियस डोजेस फॉर्म में आपको अवेलेबल हो जाएंगे, मार्केट में मिलते हैं। जिस भी फॉर्म में आप लेना चाहते हैं उस फॉर्म में आप इसका यूज कर सकते हैं। और हम बात करते हैं यहाँ पे आपको बताते हैं, यहाँ पे आपको Dexona, Dexona नाम से आपको ये मिल जाएगा मार्केट में, Dexona, Dexona नाम से मिल जाएगा। इसका यूज आप आईवी और आईएम दोनों तरीके से कर सकते हैं, जिस तरीके से आपको नीड होगी उस तरीके से आप इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। और ये जाइडस कंपनी जिसे इसे बनाती है दोस्तों, तो जाइडस कंपनी से बनाती है, जिसका यूज़ आप विभिन्न बीमारियों में यूज करते हैं दोस्तों। आगे बात करते हैं हम दोस्तों और यूजेस के बारे में। dexona injection का यूजेस हम कहाँ कहाँ पे कर सकते हैं, तो इसके बारे में हम बात करते हैं। तो इसका यूज एलर्जी में किया जाता है दोस्तों, बहुत सी एलर्जी होती है वहाँ पे हम dexona injection का यूज़ करते हैं। ब्रीथिंग प्रॉब्लम होने पर, ब्रीथिंग प्रॉब्लम यानी सांस लेने में समस्या होने पर भी हम इस dexamethasone injection का यूज़ करते हैं। अर्थराइटिस हो जाने, अर्थराइटिस हो जाती है दोस्तों, वहाँ भी हम dexona injection का यूज़ करते हैं। स्किन डिजीजेस हो जाती हैं, जिसके जितने ऑइंटमेंट आते हैं स्किन डिजीज, उसमें भी dexamethasone का आपको उसमें देखने को मिलेगा। अस्थमा में भी दोस्तों आपको जो इन्हेलर होता है वहाँ पे भी दोस्तों आपको कहीं ना कहीं dexamethasone वहाँ पे मिलेगा, क्योंकि ये दोस्तों स्टेरॉइडल मेडिसिन है, तो ये बहुत जल्दी दोस्तों आपको रिलीफ देती है। आई पेन हो गया, आंखों में दर्द हो गया, आंखों में दर्द होने पे दोस्तों dexona injection का यूज़ करते हैं। और बहुत सी दोस्तों आई ड्रॉप जो आती हैं वहाँ भी dexamethasone injection, dexamethasone आपको उसमें देखने को मिलेगा। इन्फेक्शन हो गया, किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है बॉडी में, वहाँ भी डेक्सा dexona injection का यूज़ किया जाता है। और आगे बात करते हैं हम, आगे बात करते हैं डर्मेटोलॉजिकल यानी त्वचा रोग, यानी किसी भी त्वचा रोग में भी हम इसे dexona injection का यूज़ करते हैं। रिस्पिरेटरी डिजीज, श्वसन तंत्र रोग जो हो जाते हैं वहाँ भी इसका श्वसन रोग हो जाते हैं, वहाँ भी जो सांस लेने में समस्या होती है वहाँ भी दोस्तों dexona injection का यूज़ किया जाता है। रीनल डिजीज यानी गुर्दे के रोग और नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर में भी हम इसका यूज करते हैं dexona injection का। तो ये I hope आपको समझ में आया होगा। आगे हम बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में। dexona injection के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिलते हैं, तो इसके बारे में बात करते हैं। तो आपको क्या होगा, वर्टिगो यानी चक्कर आने लगेंगे, इसको ज़्यादा यूज करने पर इसका चक्कर आने लगता है। और वहीं पे दोस्तों बात करते हैं वेट गेन, इसका एक साइड इफ़ेक्ट है दोस्तों वेट गेन, बॉडी में वेट गेन हो जाता है यानी वेट बढ़ने लगता है इसका ज़्यादा यूज करने से। तो ये दोस्तों एक साइड इफ़ेक्ट है। हाइपरटेंशन, उच्च रक्तचाप हो जाना यानी बीपी का हाई हो जाना दोस्तों, इस इसमें भी दोस्तों ये एक इसका साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिलेगा। और आगे क्या है दोस्तों, इंक्रीज एपेटाइट यानी भूख बढ़ा जाना, बढ़ जाना, ये दोस्तों इसके कुछ side effects हैं जिससे कि भूख बढ़ जाएगी। डिप्रेशन यानी कि अवसाद में एक तरीके से दोस्तों इसे बोलते हैं, तो अवसाद हो जाना किसी, किसी दोस्तों पेशेंट को। आगे हम बात करते हैं dexona injection के यूजेस के बारे में। dexona injection का यूज़ हम Dexona यूज़ देख लिया दोस्तों, साइड इफेक्ट देख लिया, और अब हम बात करते हैं dexona injection के डोज के बारे में। इसका डोज हमको कितना देना है, तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं, सबसे पहले आपको लो डोज से किसी पेशेंट को ट्रीट करना है। तो क्या करना है, usually treat start with lower dose, यानी कि सबसे लो डोज से स्टार्ट करना है। और इसका यूज़ दोस्तों डेली डोज में करना है, सात से दस दिन तक, ज़्यादा दिन इसका यूज़ नहीं करना है, सात से दस दिन तक ओडी इसका यूज़ करना है। आगे हम बात करते हैं वहीं पे क्या करना है, जीरो पॉइंट सेवन फाइव से नाइन एम जी पर डे, और डिपेंड करता है किस बीमारी में आप इसे यूज़ करते हैं उस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं।
और आगे हम बात करें मिनिमम डोजेस के बारे में बात करें तो six M G minimum doses हम इसे दोस्तों सिक्स एम जी दे सकते हैं और maximum dose nine M G per day के हिसाब से इसे यूज़ करना है। नाइन एम जी पर डे के हिसाब से दोस्तों इसे यूज़ करना है। तो I hope आपको ये dexona injection के जो सो डोजेस के हैं ये आपको समझ में आए, आए होंगे। और ये दोस्तों हम आपको क्लियर करते हैं, ये दोस्तों अडल्ट डोज के बारे में हम आपको बता रहे हैं, ठीक है दोस्तों। आगे हम बात करते हैं कॉन्ट्रा इंडिकेशन के बारे में कि, कि हम दोस्तों dexona injection का यूज़ कहाँ कहाँ पे नहीं कर सकते हैं। तो अगले आगे हमारा तो प्रेगनेंसी यानी कोई गर्भावस्था लेडीज़ है तो वहाँ पे हम दोस्तों इसे यूज़ नहीं करेंगे। और गुर्दे की बीमारी होती है दोस्तों वहाँ भी हम इसे यूज नहीं करेंगे क्योंकि वहाँ पे दोस्तों हमें साइड इफ़ेक्ट इसके देखने को बहुत ज़्यादा मिलेंगे। लो थायराइड हार्मोन्स, थायराइड हार्मोन्स का कम होना, यहाँ भी दोस्तों हम इसे यूज़ नहीं करेंगे डेक्सा dexona injection का। आगे बात करते हैं तो कॉमन ब्रांड नेम इसके कौन से हैं जो मार्केट में इजीली आपको मिल जाएंगे, अवेलेबल हैं। तो इसके बारे में अगर बात करते हैं तो डेकाडॉन दोस्तों सबसे फेमस ब्रांड नेम है, इस नाम से आपको मार्केट में ये मिल जाएगा। डबलक्स दोस्तों ये इसी भी इसी भी नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगा। रेडी शरब dexamethasone नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगा। सिम्प्लेक्स dexamethasone से मिल जाएगा। सोलुलेक्स नाम से आपको ये मार्केट में ईजिली मिल जाएंगे दोस्तों। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।